नमस्कार, मैं साहुल पांडे और एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ साथी परवीन बागी सर हैं और हम लोग जो है अभी एक चर्चा करना करने जा रहे हैं बिहार चुनाव को लेकर के। दो चरणों के मतदान हो गए हैं। पहले चरण का मतदान हुआ 28 अक्टूबर को, दूसरे चरण का मतदान कल मंगलवार को हुआ। 17 जिलों की चौरानवे सीटों पर मतदान हुआ और मतदान प्रतिशत जो रहा वो चौवन दशमलव छः दो प्रतिशत के आसपास रहा है। तो इस मतदान को लेकर के खासतौर पे चर्चा इसलिए करेंगे क्योंकि 243 सीटों में से लगभग जो है एक सौ पैंसठ सीटों को लेकर के मतदान हो गए हैं और जो इन सीटों पर उम्मीदवार खड़े हुए थे उनके भविष्य का फैसला अब जो है ईवीएम में कैद हो गया है। लेकिन यहाँ पर चिंता वाली बात यह है कि चुनाव में जो मतदान हुए हैं, कल के जो खासतौर पे दूसरे चरण के मतदान हुए हैं वो काफ़ी चिंताजनक हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मतदान कम हुए हैं, मतदान प्रतिशत घटा है। ऐसे में मैं सर से जानना चाहूँगा कि सर इसको किस तरीके से देखा जाए, मतदान प्रतिशत कम हुए हैं इसको, और क्या कारण रहा कि Patna जैसे जगह पे जो है मतदान प्रतिशत इतना कम रहता है, अड़तालीस दशमलव के आसपास।
हाँ, ये बिल्कुल चुनाव आयोग ने भी स्पष्ट किया है कि दो प्रतिशत कम वोटिंग हुई 2015 की अपेक्षा।
जी।
2015 में जो वोटिंग हुई थी वो छप्पन दशमलव वन सेवन परसेंट हुआ था और इस बार जो 20 में वोटिंग हुई दूसरे चरण में तो वो चौवन पॉइंट फोर फोर परसेंट हुआ, यानी लगभग दो परसेंट कम हुआ।
हम्म।
तो इसकी वजह, सबसे बड़ी वजह जो मुझे लगती है वो कि हमारी राजनीतिक व्यवस्था और राजनेताओं के प्रति लोगों में एक निराशा का भाव है। वोटर निराश हैं इस व्यवस्था से और हमारे नेताओं से।
हम्म।
पहले ये कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार अलोकप्रिय हो गए हैं, सरकार के खिलाफ नाराज़गी है लोगों में, और विपक्ष की ओर से जो 10 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने का वादा किया गया था उसको लेकर के यूथ में उत्साह है। मगर ये बातें कल के मतदान को देख करके गलत लगती हैं। न तो वोटर सरकार के प्रति बहुत उत्साहित है, सरकार की नीतियों को लेकर उत्साहित है या उससे खुश है, न वो विपक्ष की नीतियों को देख रहा है कि वो हमारे हित में है।
सत्ता पक्ष
यानी दोनों ओर से वोटर जो है सो निराश है, दोनों पक्षों से निराश है, सत्ता पक्ष से भी और विपक्ष से भी।
तो बिहार के लोग तो जनता का निराश निराश होना खासतौर पे देखें सत्ता से लेकर के और विपक्ष को लेकर के, तो इसमें फ़ायदा किसको होता हुआ नजर आएगा फिर अगर इसको देखें एंटी इनकम्बेंसी की बात कही जाए?
इसी की वजह से वोटिंग कम हुई। हम्म। कम वोटिंग हुई तो कम वोटिंग का मतलब ये माना जा सकता है कि जो सिटिंग कैंडिडेट हैं वो उन्हीं के फेवर में वो हुआ होगा, ऐसा अब तक का अनुभव यही बताता है। अगर ज़्यादा वोटिंग होता तो निश्चित रूप से वो बदलाव का संकेत होता, मगर ये माना जा सकता है कि जो सिटिंग वोट हैं कैंडिडेट हैं उन्हीं को इसका फ़ायदा मिलेगा।
सर, तो अगर हम देखें कि Patna जैसे शहर को अगर छोड़ दें, यहाँ क्या मतदान प्रतिशत, इस पे भी हम आएंगे, चर्चा करेंगे इसकी भी, लेकिन कुछ दूसरे अगर ज़िलों की बात करें, पश्चिमी चंपारण का ज़िला हो गया, मुजफ्फरपुर का ज़िला हो गया, बेगूसराय जैसा ज़िला हो गया, इन जगहों पर उनसठ दशमलव से ज़्यादा जो है मतदान हुए हैं और ख़ास तौर पे यहाँ पर जो आते हैं विधानसभा क्षेत्र में, वो ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो इन जगहों पे जिस ग्रामीण मतदाताओं में क्या वृद्धि हुई है, ग्रामीण मतदाता ने ज़्यादा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है इस चुनाव में?
ग्रामीण क्षेत्र में वोटिंग ज़्यादा होने की एक वजह यह है कि जो लॉकडाउन के समय जो लोग लौट के आए बाहर से, जो मजदूर और दूसरे श्रेणी के लोग, विद्यार्थी लौट करके जो आए अपने घर, तो उसमें से बहुत सारे लोग तो चले गए वापस फिर, मगर बहुत लोग रह भी गए। तो एक वजह ये हो सकती है, जैसा कि मैं सोच रहा हूँ कि वोटर ज़्यादा हो गए इसलिए वोटिंग परसेंट वहाँ बढ़ा होगा। और दूसरी वजह यह है कि दूसरी ये भी हो सकती है वजह कि कैंडिडेट वहाँ विपक्ष ने अच्छे दिए होंगे, रूलिंग पार्टी के खिलाफ जो कैंडिडेट आए होंगे वो अच्छे कैंडिडेट दिए होंगे, इसकी वजह से भी मतदाताओं में उत्साह रहा होगा।
हम्म।
अब एग्जैक्ट क्या है वो तो रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा, मगर मुझे ये दो कारण आ, आ, समझ में आते हैं।
चलिए, तो ये बड़ी बात थी सर। मैं Patna की खास तौर पे बात करना चाहूँगा। Patna में जिस तरीके से कुछ हॉट सीट मानी जा रही थी, जैसे बांकीपुर की सीट ले लें तो बांकीपुर की सीट हो, दीघा की सीट हो, इन जगहों पे मतदान प्रतिशत 40 का आंकड़ा भी नहीं पार कर सका और हॉट सीट बताई जा रही थी, कहा जा रहा था कई टक्कर है बांकीपुर की सीट को लेकर के नितिन नवीन के खिलाफ कहा जा रहा था कि एंटी इनकम्बेंसी है, उसका फ़ायदा होगा।
हम्म।
फिर अभी लव सिन्हा आ गए, उनका एक अलग बात कही जा रही थी। पुष्पम प्रिया चौधरी जो कि नए तरीके से मतदान करने की बातों को लेकर के बहुत वो हल्ला भी किया उन्होंने, बहुत सारा ड्रामा भी क्रिएट किया, तो लग रहा था कि यहाँ पर एक कड़ा मुकाबला देखने को मिला, लेकिन मतदान प्रतिशत ही नहीं है।
ये मीडिया का अनुमान था, हम लोगों का ये अनुमान था, हम लोगों ने उसे हॉट सीट घोषित कर रखा था, मगर मतदाताओं की नज़र में वो हॉट सीट नहीं था। मतदाता वहाँ जिस तरह से सिटिंग कैंडिडेट से नाराज़ थे, उदासीन थे उसके कामों को लेकर के, उसी तरह से जो विपक्ष की ओर से कैंडिडेट दिए गए उसके प्रति भी उनमें उत्साह नहीं था, उन उससे भी उम्मीद नहीं थी। इसलिए वोटरों ने यही बेहतर समझा कि वोट देने न जाएं, घर ही में रहें।
हसनपुर का क्या कहें सर, तेज प्रताप को फ़ायदा होगा? अंठावन दशमलव छः तीन प्रतिशत मतदान बताया जा रहा है।
तेज प्रताप इसीलिए गए ही हैं वहाँ कि वो यादव बहुल क्षेत्र है और उनकी जाति के मतदाताओं की संख्या वहाँ ज़्यादा है, और इसीलिए वो वहाँ गए कि उन अपने ख्याल से सुरक्षित सीट उन्होंने माना वहाँ, इसीलिए वो वहाँ गए। तो वहाँ से वो निकल सकते हैं, इसमें संदेह की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए।
और ते, तेज प्रताप के साथ तेजस्वी की भी बात कर ले, वहाँ भी अंठावन फीसदी वोटिंग हुई है।
तेजस्वी के लिए भी वो सीट अनुकूल है और उनके माता पिता दोनों वहाँ से विजयी रहे हैं, हालांकि एक बार हारे भी हैं लोग वहाँ से, और सतीश कुमार जीते थे, जो अभी तेजस्वी को
हम्म। तो जो जो बात वहाँ पे कही जा रही थी कि विधायक नहीं चुन रहे हैं वहाँ के लोग बल्कि मुख्यमंत्री चुन रहे हैं, तो उसका असर दिखता है क्या?
मुख्यमंत्री चुन रहे हैं। हाँ, ये ये एक बड़ा वहाँ अपील किया हमको लगता है वोटरों में कि वो विधायक नहीं बल्कि भावी मुख्यमंत्री को वोट कर रहे हैं, तो इसके चलते वहाँ वोटिंग प्रतिशत बढ़ा है।
हम्म। तो पिछले अगर कुछ दो चुनाव को सर देखते हैं, 2010 के चुनाव को देखें, 2015 के चुनाव को देखें और 2020 के चुनाव को देखें, मतदान प्रतिशत जो है 2015 तक बढ़े थे।
हम्म।
इस समय जो है कहीं ना कहीं पहले चरण में एक प्रतिशत ज़्यादा मतदान होते हैं, दूसरे चरण में दो प्रतिशत कम मतदान होते हैं। इनको मिला करके मैं आपसे जानना चाहूँगा कि बिहार में जो वोटिंग का जो पैटर्न दिखाई देता है वो किस तरीके का पैटर्न बन रहा है, और अभी जो तीसरे फेज का चुनाव बाकी है जिसमें और भी जो है सीटों पर चुनाव होने हैं, उसको लेकर के क्या इसका कोई असर उस पर देखने को मिलेगा या उसमें क्या कुछ संभावनाएँ हम जता सकते हैं?
हम्म। तीसरे फेज में हमको लगता है कि परसेंटेज कुछ बढ़ेगा, क्योंकि तीसरे फेज में अधिकतर सीटें वैसी हैं जो जहां अल्पसंख्यक खास करके मुस्लिम मतदाता ज़्यादा हैं।
हम्म।
इधर सीमा सीमांचल का एरिया जो है पूरा पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, अररिया सारा जिला वो, तो इसलिए वहाँ वोटिंग परसेंट बढ़ेगा।
किशनगंज का। हम्म।
और ये माना जाता है, देखा भी गया है कि मुस्लिम एकजुट होकर के और बड़ी तादाद में वोटिंग करते हैं, तो वहाँ वोटिंग परसेंट ज़रूर बढ़ेगा। मगर सबसे बड़ी बात यह है कि जो रूलिंग गठबंधन है, एनडीए है, एनडीए की सरकार ने और एनडीए के उम्मीदवारों के कामकाज से जनता खुश नहीं है, ये उसने दिखला दिया।
जी।
और विपक्ष भी उम्मीद नहीं जगा पाया वोटरों में, विपक्ष के प्रति भी लोगों में बहुत उत्साह पैदा नहीं हो सका, इसलिए वोटिंग परसेंट कम है।
हम्म। आ, सर एक चीज़ ये जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि ख़ास तौर पे आ, सवर्ण जाति और पिछड़ी जाति, इन दो जातियों की बात हो रही है बिहार चुनाव में, हमेशा से होती आई है। और जो चौरानवे सीटों पे कल मतदान हुए हैं उनमें से अड़तालीस फ़ीसद जो है शहरी आबादी के इलाके हैं, और यहाँ पर जो है वोटिंग परसेंटेज का कम होना क्या बीजेपी जैसी पार्टियों के लिए जो है एक तरीके से उनके विपक्ष में लग रहा है वोटिंग जाएगी?
खतरे की घंटी है। बीजेपी माना जाता है कि शहरी पार्टी, हालांकि अब ग्रामीण क्षेत्रों में भी उसका विस्तार हुआ है, पैठ बढ़ी है, मगर शहर में उसके ज़्यादा कैंडिडेट जीत के आते हैं, तो ये बीजेपी के लिए खतरे की घंटी मानी जा सकती है कि वोटिंग शहरी क्षेत्रों में कम हुई है।
तो सर अगर पिछले चरण के पिछले साल के चुनाव को देखें, 2015 के अगर चुनाव को देखते हैं, तो इसी चरण की चौरानवे सीटों में से 30 सीटें जो हैं वो जदयू जीत कर आती है, 70 सीटें जो है पूरी तरीके से महागठबंधन के खाते में गई थी, जिसमें से 33 आरजेडी के पास थी और जो है 30 जदयू के पास थी। और अगर एनडीए की हम बात कर लें तो इसमें से 20 सीट बीजेपी के पास गई थी और एलजेपी के खाते में जो है दो सीटें गई थी। इस बार जो है समीकरण बदले हैं पिछले की पिछले बार की तुलना में, जदयू इस बार महागठबंधन में है, एलजेपी बाहर है, जदयू इस बार एनडीए में है, एलजेपी जो है वो एनडीए से बाहर है और महागठबंधन से भी बहुत सारी पार्टियाँ जो अलग हुई वो एनडीए में गई। तो जो सामाजिक ताना बाना बनाने की कोशिश एनडीए ने की या फिर महागठबंधन ने अपने तरफ से की, इस बार का समीकरण क्या कहता है कि दूसरे चरण का मतदान अगर गया है तो किसके पक्ष में गया है?
ये ठीक ठीक बता पाना अभी कठिन है, मगर ये जो कॉम्बिनेशन बना है उसमें महागठबंधन की बढ़त दिखती है। जो नया कॉम्बिनेशन आप बता रहे हैं उसके हिसाब से महागठबंधन की बढ़त ज़रूर दिखती है। मगर एक तीसरा कोण भी है, वो है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस प्रकार से आक्रामक सभाएँ कर रहे हैं और कल उन्होंने हिंदू कार्ड एक तरह से कह सकते हैं कि हिंदू कार्ड खेलने की कोशिश की, तो उसका भी एक असर दिख सकता है।
खेलने
तो ये स्थिति बदल सकती है तीसरे चरण में।
तीसरे चरण में जो है, जिस तरीके से आपने बताया कि अल्पसंख्यक बहुल इलाके हैं, तो वहाँ पे हिंदू कार्ड के जरिए कहीं ना कहीं बदलने गोलबंदी की पूरी कोशिश प्रधानमंत्री मोदी करके चले गए हैं।
गोलबंदी की कोशिश है। हाँ,
तो ये तीसरे चरण का मतदान अब होगा और फिलहाल एक सौ पैंसठ सीटों पर लगभग लगभग जो है मतदान पेटी पेटी में जो है 2000 से ज़्यादा उम्मीदवारों की जो का जो भविष्य है वो मतदान पेटी में चला गया है और ये 10 तारीख को खुलेगा। ऐसे में जो बिहार का मतदान हुआ है अभी तक दो चरणों में हमने देखा है, उसको लगभग पचास फीसदी के करीब मतदान इसको माना जाएगा। चलते चलते सर मैं आपसे एक सवाल कर लेता हूँ कि कोरोना काल, कोरोना काल, कोरोना काल कहा जा रहा था, मतदान प्रतिशत में ज़्यादा कमी तो नहीं दिखती है, दो से दो प्रतिशत दूसरे चरण में दिखता है जबकि पहले चरण में एक प्रतिशत ज़्यादा था। तो मतदाताओं में उत्साह की कमी कहें या फिर मतदाता इस बार ज़्यादा उत्साहित दिखा?
दोनों बातें हैं, उत्साह की कमी, अपने राजनेताओं के प्रति निराशा का भाव और कोरोना का भी असर रहा, क्योंकि वोटर बढ़े हैं।
हम्म।
2015 से 2020 में वोटर बढ़े हैं, वोटरों की संख्या बढ़ी है, तो वोटिंग बढ़ना चाहिए था, मगर वोटिंग बढ़ने के बजाय और घट गई। वोटर बढ़े मगर वोटिंग घटी। तो इसकी दो वजह मुझे जो समझ में आती है कि कोरोना का भी असर रहा है और दूसरे की नेताओं के प्रति निराशा का भाव।
तो एक तरीके से हम क्या ये भी तो कह सकते हैं सर कि अगर कोरोना के चलते बहुत सारे वोटिंग परसेंटेज और कम होने की बात कही जा रही थी, लेकिन जो अभी दिख रहा है वोटिंग परसेंटेज पचास से ऊपर, तो इसको क्या अच्छा संकेत मान मान के चलेंगे?
हम्म। नहीं, कोरोना का असर भी तो कम हुआ।
हम्म।
कोरोना का असर कम हुआ, इसलिए पहले जब चुनाव की घोषणा हुई थी उस समय जो कोरोना की स्थिति थी और अभी जो स्थिति है, दोनों में बहुत अंतर आ गया है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा असर नहीं हुआ, मगर फिर भी जो बुजुर्ग वोटर थे उनमें तो भय था ही कि हम जाएंगे तो फिर वहाँ कोरोना से पीड़ित हो सकते हैं, इसलिए बुजुर्ग वोटर भी नहीं गए, नौजवान भी निराश रहे, उनको भी कोई वैसा मुद्दा अपील नहीं कर पाया, इसलिए नौजवान भी हमको लगता है कि ज़्यादा संख्या में नहीं आए वोट देने।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो कहीं ना कहीं बिहार में मतदान प्रतिशत का घटना कई बड़े संकेत करता है और साफ साफ तौर पे ये एक अलग ही संकेत देता है विपक्ष के लिए भी और सत्ता में बैठे लोगों के लिए भी कि जनता उनसे खुश नहीं है। फिलहाल तीसरे चरण का मतदान जो है वो बाकी है, जो कि सात नवंबर को होना है। दस तारीख को जब रिजल्ट आएंगे तो बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। और लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं, कोरोना काल के बावजूद वोटिंग प्रतिशत भी जो है पचास के पार गए, लेकिन और अच्छा होना चाहिए था। और ये साफ तौर पे बताता है कि लोग जो है वो ना तो सत्ता पक्ष से खुश हैं, ना ही विपक्ष से खुश खुश हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।